नमस्ते, मैं ujjwala महाराष्ट्र पुणे से। दोस्तों, आप ये मेरा मे फ्लावर या फिर जिसे football lily कहते हैं ये plant देख रहे हैं। आपने मेरे, अ, football lily के केयर के वीडियो में इसको देखा ही होगा, बहुत खूबसूरत ये खिला हुआ था, लेकिन अब पंद्रह दिन हो गए हैं और ये फ्लावर सूख गया है। तो हम इसकी आज Stem cutting करने वाले हैं। तो स्टेम किस तरह कट की जाती है इसके बारे में आज हम बात करेंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं। Stem cutting करने के लिए हमें ऐसी कोई भी शार्प टूल की ज़रूरत है। आप चाकू ले सकते हैं या फिर कैंची ले सकते हैं, कोई भी, लेकिन वो शार्प होना बहुत ज़रूरी है। और इसको साफ करने के लिए हमें चाहिए हाइड्रोजन पेरोक्साइड। हाइड्रोजन पेरोक्साइड ले लीजिए या फिर आप डेटॉल में भी रुई को भिगो के इसको, अ, अच्छे से डिसइंफेक्टिव कर सकते हैं। इस हाइड्रोजन पेरोक्साइड को हम, अ, थोड़ा सा रुई पे ले लेंगे और इससे हम अपने टूल को अच्छे से साफ करेंगे। ये साफ करना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो जो हमारा टूल है उसमें अगर कोई इन्फेक्शन हो तो वो हमारे plant को लग सकता है। टूल को साफ करने के बाद हम एकदम नीचे से हम इस स्टेम को कट करेंगे। एकदम शार्प कट होना बहुत ज़रूरी है। ध्यान रखिए हमारे plant को कुछ होना नहीं चाहिए। ये मैंने कट कर दिया है। अब ये इसको हम कंपोस्ट बैग में डाल सकते हैं। जहाँ पे हमने कट किया है वहाँ पे हम हल्दी पाउडर लगाएंगे। हल्दी पाउडर लगाना बहुत ज़रूरी है, जिससे हमारे plant को फंगस नहीं होगी। हल्दी पाउडर का उपयोग हम plant में बहुत तरीके से कर सकते हैं। इसके बारे में मेरा वीडियो चैनल पे अवेलेबल है, आप उसे चाहे तो चेक कर सकते हैं या फिर मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसकी लिंक दे दूंगी। इसको कट करना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि ये स्टेम अननेसेसरी फूड लेती रहती है और हमारे plant की ग्रोथ थोड़ी सी स्लो हो जाती है, इसलिए इस स्टेम को कट कर दीजिए। इस पे अब हमने हल्दी पाउडर बिठा ली है। अब हमें हमारे इस plant को किसी भी चीज़ का डर नहीं है। तो दोस्तों, कैसे लगा आपको वीडियो? अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। नमस्ते।